दोस्तों welcome back to channel WisdomCA दोस्तों जैसे कि थंबनेल पे आपने देखा होगा कि ऐसी प्रॉब्लम कभी कभार हो सकती है कि आपका जो फोटोग्राफ है या आपका सिग्नेचर है आपके Admit Card पे शो ना करे, और उस समय हो सकता है कि शायद आपको पैनिक कुछ हो जाए कि ये क्यों चीज़ें अपीयर नहीं हो रही है, क्योंकि Admit Card पे आपका फोटोग्राफ एंड आपका सिग्नेचर डेफिनेटली वहाँ पे रहता ही है। बट इन केस अगर आपका फोटोग्राफ या अगर आपका सिग्नेचर वहाँ पे अपीयर नहीं हो रहा है, then उस केस में क्या करते हैं, तो इस वीडियो में हम जानेंगे। लेकिन दोस्तों से पहले आप सभी से छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आप चैनल पे नए हैं तो, तो मेक श्योर आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकॉन भी आप जरूर प्रेस कर लीजिए ताकि जैसे ही हमारे यहाँ से कोई वीडियो अपलोड हो उसकी नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। साथ में हमने मल्टीपल फ्री क्लासेस अपलोड कर रखी हैं अपने एप्लीकेशन पे, तो जाइए एप्लीकेशन भी आप जरूर डाउनलोड करिए, wisdomca का लिंक आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में। तो दोस्तों सबसे पहले कि यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये आईसीएआई के एफ ए क्यू और यहाँ पे क्वेश्चन थर्ड है कि गिवन है कि will the admit card contain my photographs and signature. तो यस डेफिनेटली आपके Admit Card पे आपका फोटोग्राफ्स एंड सिग्नेचर भी डेफिनेटली यहाँ पे रहेगा। बट अगर आपका फोटोग्राफ एंड सिग्नेचर अगर आपके Admit Card पे अवेलेबल नहीं है तो क्या ये वैलिड है? यस बिल्कुल डेफिनेटली this is valid, लेकिन हाँ उसके पहले आपको कुछ चीजें करनी पड़ेंगी। सो, दोस्तों जैसे कि देख सकते हैं यहाँ पे ये है एक डेमो Admit Card. यहाँ पे नॉर्मली चीज़ें आपको सब कुछ दिखती हैं, आपका कैंडिडेट्स नेम, यहाँ पे कैंडिडेट्स का एड्रेस, यहाँ पे इनका roll number, exam city, medium, the registration number, mobile number, यहाँ पे एग्जाम सेंटर, कौन सा एग्जाम सेंटर, तो यहाँ पे इसका एड्रेस भी आपको दिख जाएगा। बट हालांकि चीज़ें सब कुछ मैंने यहाँ से इरेज कर रखा है। रीज़न क्या है कि जिनका भी Admit Card है उनके डिटेल्स यहाँ पे शो ना करें। ओके, अब यहाँ पे सर देखो आपके साथ में दिक्कत क्या हो सकती है कि यहाँ पे आपका फोटोग्राफ्स एंड यहाँ पे सिग्नेचर आपका यहाँ पे शो नहीं करेगा, मोस्ट ऑफली ये प्रॉब्लम आ सकती है। इन केस अगर ऐसी दिक्कत हो तो आपको करना क्या है, सबसे पहली बात कि आपको करना क्या है कि यहाँ पे आपका फोटोग्राफ्स, एक पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ्स आपको यहाँ पे अफिक्स करना है और आपको यहाँ पे सिग्नेचर करना है। ये हो गया आपका ओरिजिनल Admit Card. तो सर आपने क्या करा कि आपने एक फोटोग्राफ्स एक अफिक्स करा और आपने एक सिग्नेचर कर दिया, और इसको लेकर के किसी भी आईसीएआई के मेंबर के पास में आपको जाना है और बोलना है कि सर ये मेरा Admit Card है और इसमें मेरे सिग्नेचर एंड फोटोग्राफ्स अपीयर नहीं हो रहे थे, तो प्लीज़ आप इसको वेरीफाई कर दीजिए, सर्टिफाई कर दीजिए। Then वो क्या करेंगे कि अपना सिग्नेचर करेंगे, अपने ऑफिस के स्टैंप लगाएंगे और इसको सर्टिफाई कर देंगे। इसको लेके जाना आपको एग्जाम सेंटर पे, और देखो जी इसको आप करना क्या है कि एक और कॉपी आप जरूर इसकी निकलवा लेना आपके खुद के रिकॉर्ड्स के लिए, क्योंकि ये जो Admit Card है इसको आपको एग्जाम सेंटर में सबमिट करना पड़ेगा। ठीक है, तो ये चीज़ें, ये जो आपका Admit Card होगा ये आपको एग्जाम सेंटर में सबमिट करना होगा और इसकी जो एक कॉपी है, कॉपी आपके पास में रहेगी, तो मेक श्योर कि इसकी एक फोटो कॉपी आप जरूर करा लेना और उसके बाद ही आप लेके इसको जाना। ओके, साथ में आपको दो फोटोग्राफ्स, अगर आप सिंगल ग्रुप में हैं तो एक, और अगर आप बोथ ग्रुप में अपीयर हो रहे हैं तो आपको दो फोटोग्राफ साथ में आपको लेके जाना है। अब उन फोटोग्राफ्स का काम क्या होगा, तो यहाँ पे आपका एक अटेंडेंस रजिस्टर होता है जो कि आपको जब आप एग्जाम लिखने के लिए जाओगे तो आपको यहाँ पे साइन करने के लिए मिलेगा। ठीक है, सो, यहाँ पे आपका एक फोटोग्राफ्स फिक्स करना होता है, तो इसके लिए साथ में आपको एक फोटोग्राफ भी आपको कैरी करना पड़ेगा। अगर आप सिंगल ग्रुप में हैं तो एक फोटोग्राफ, अगर आप बोथ ग्रुप में हैं तो आपको दो फोटोग्राफ्स आपको कैरी करना पड़ेगा। तो सर यही चीज यहाँ पे गिवन है कि in case admit card does not bear the photographs and signature of the candidates, he or she is advised to paste photograph and affix signature in the area mark in the print out of the admit card. तो जो मैंने आपको दिखाया है कि वहां पे आपको क्या करना है, फोटोग्राफ्स आपको अफिक्स कर देना है और सिग्नेचर भी कर देना है। और उसके बाद आपको जो मेंबर है इंस्टीट्यूट के, इनसे आपको साइन कराना है, साथ में स्टैंपिंग भी, साइनिंग उनसे आपको कराना है, अटेस्ट कराना है in the bottom of the page, page के बॉटम में। अब यहाँ पे he and she will require to hand over the original attested admit card to the exam centre. Exam centre में जो अटेस्टेड Admit Card होगा इसको आपको करना होगा हैंड ओवर, और उसके बाद तो इसलिए मेक श्योर कि एक फोटोकॉपी भी आप साथ में लेकर के जाओ इसकी, क्योंकि हैंड ओवर करने के बाद आपके पास में एक प्रूफ के लिए, क्योंकि वहां पे साइन होकर के आपके पास में रहेगा कि इस दिन आप एग्जाम सेंटर में अपीयर हुए थे, तो वो साइन करके आपको डेफिनेटली उस दिन मिल जाएगा। और साथ में आपको एक कैरी करना पड़ेगा स्टैम्प साइज फोटोग्राफ। इसका मतलब कि जो आपका फोटोग्राफ है जिसको हम बोलते हैं पासपोर्ट साइज फोटो, तो उसको आपको लेके जाना पड़ेगा, जो कि आपका जो अटेंडेंस रजिस्टर है वहां पे पेस्ट किया जाएगा। और उसके बाद अगर आप यहाँ पे देखो, यहाँ पे गिवन है कि नोट, नोट में गिवन क्या है कि please carry two stamp size photographs if you are unit और बोथ ग्रुप कैंडिडेट। अगर आप दोनों ग्रुप में अपीयर हो रहे हैं तो आपको मेक श्योर कि दो फोटोग्राफ्स आपको लेके जाना है। तो दोस्तों यहाँ पे ये चीजें हैं और ये डिटेल्स बिल्कुल आपको करके जाना है, इस तरीके से आपको इसको एग्जीक्यूट करना है। तो अगर आपके Admit Card पे कुछ ऐसी दिक्कत है कि आपका फोटोग्राफ्स या अगर आपका सिग्नेचर उसमें अपीयर नहीं हो रहा है, तो मेक श्योर ये चीजें पहले ही आप कंप्लीट कर लें। अभी वैसे Admit Card है क्योंकि आज की डेट में मीन्स ट्वेंटी एट्थ ऑफ October को मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ, तो आज की डेट में अभी तो Admit Card आया नहीं है, बट यस जब भी Admit Card आएगा और इन केस कोई ऐसी दिक्कत आपको होगी तो मेक श्योर कि ये सारी चीजें आप फॉलो करें। और साथ में दोस्तों वीडियो शेयर भी करें ताकि जितने भी लोग हैं जिनको ऐसी दिक्कत आ रही हो या आने वाली है या हो सकती है, तो बिल्कुल उनको भी इसके बारे में अपडेट या इसके बारे में इंफॉर्मेशन मिल जाए। So make sure to share this video and yes, channel subscribe कर लीजिए, नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकॉन भी आप जरूर प्रेस करिए। Thank you so much and take care.